हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बायोलॉजी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। आप सभी को पता है कि डेली डेली हम दस सवालों को पढ़ते हैं, चाहे वो जो सब्जेक्ट हो, फिजिक्स हो, बायो हो, केमिस्ट्री हो, हिंदी हो, यहाँ तक कि सामाजिक विज्ञान के भी वीडियोज़ मैं आप आपके लिए डाल रही हूँ। तो आप लोग अच्छे से इसको देखिए, रिस्पॉन्स करिए और अच्छे से अपनी पढ़ाई करिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। पहला सवाल है, ट्रिप्सिन किस चीज़ के पाचन में सहायता करता है? ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन या फिर बी और सी दोनों। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा बच्चों? प्रोटीन, यानी कि करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, चूज़ करेंगे तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। जो ट्रिप्सिन होता है वो एक हार्मोन होता है जो कि प्रोटीन के पाचन में सहायता करता है, ठीक है। और लेकिन यह प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं एवं पेप्टोन श्रृंखलाओं में विखंडित करता है, ये बात आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए फिर बढ़ते हैं अपने दूसरे सवाल की तरफ। दूसरा सवाल हमारा क्या है, एमाइलेज एंजाइम क्रिया करता है कार्बोहाइड्रेट पर, वसा पर, प्रोटीन पर या लवणों पर। तो जो ये एमाइलेज एंजाइम होता है बच्चों, ये किस पर क्रिया करता है? कार्बोहाइड्रेट्स पर क्रिया करता है, यानी कि राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, चूज़ करेंगे तो, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन हमारे इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा, ठीक है। अब देखो, जब मैंने आपको बेसिक क्लासेस पढ़ाई थी तो वहाँ पे आपको बताया था कि जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो किससे किससे मिलकर बनते हैं, कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बनते हैं, समझ गए ना। चलिए फिर अच्छा, अब आपसे मैं पूछूं अगर कि कार्बोहाइड्रेट किस किसमें किसमें पाया जाता है, तो कोई एग्जाम्पल आपको लिख के कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि मैंने आपको बेसिक क्लासेस में पढ़ाया हुआ है ये चीज़, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर तीन यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा क्या कह रहा है, पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड बोल रहा है एस्टीएप्सिन एंजाइम क्रिया करता है किस पर, कार्बोहाइड्रेट पर, लवणों पर, प्रोटीन पर या फिर वसा पर। तो याद रखिएगा बच्चों, ये वसा पर क्रिया करता है, यानी कि करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा इस सवाल का, ऑप्शन वसा कहाँ लिखा हुआ है, डी ऑप्शन में, तो यानी कि डी ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा। अच्छा देखो, ये जो एस्टीएप्सिन एंजाइम है वो क्रिया तो कर रहा है वसा पे। अच्छा अब ये बताओ ये पाए कहाँ पर जाते हैं, तो यह अग्नाशयिक रस में पाए जाते हैं, ठीक है। सवाल याद रखेंगे आप लोग। और करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा सवाल का, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वसा पर करते हैं। वसा मतलब क्या होता है, जो फैटी चीज़ें होती हैं वो वसा में अंदर, वसा के अंदर आती हैं, ठीक है, जिसमें ज़्यादा फैट वगैरह पाया जाता है, जैसे ऑयली चीज़ें हो गई, ये सभी किस में आता है, वसा के अंदर आता है, ठीक।
अब आपने जितने भी बेसिक चैप्टर नहीं पढ़ा हुआ है, याद कर लीजिएगा, बेसिक चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, जाके देखो प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाना, वहाँ पर बायोलॉजी का बेसिक क्लास सर्च कर, वहाँ पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको। लगभग बीस से इक्कीस क्लास मैंने ले रखी है, वहाँ से जाके आप इस सारे चैप्टर को बेसिक से एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए चौथा सवाल पढ़ते हैं, अग्नाशयिक रस किसके पाचन में सहायक होता है? ये सभी प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट के, प्रोटीन एवं वसा के या प्रोटीन के। मुझे ना ऑप्शन ये सभी लास्ट में रखना था, लेकिन मैंने <laughs> गलती से उसको ए पे ही रख दिया है। तो देखो, चलिए सवाल को समझते हैं। अग्नाशयिक रस किसके पाचन में सहायक होता है? तो याद रखिएगा कि जो अग्नाशयिक रस है वो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, इन सभी के पाचन में सहायता करता है। और अग्नाशयिक रस में क्या पाया जाता है? ऊपर अभी आपने, सॉरी, एक सवाल अभी ने पढ़ा था, स्टेप्सिन एंजाइम कहाँ पर किया, किस पर क्या करता है? वसा पर, जो कहाँ पाया जाता है? अग्नाशयिक रस में पाया जाता है। सवाल समझ में आ गया, उसका ऑप्शन होगा ये सभी, वो मुझे लास्ट में रखना था लेकिन वो मैंने यही यही ऑप्शन में रख दिया था, कोई बात नहीं। चलिए सवाल की तरफ बढ़ेंगे। पांचवा सवाल है, वह एंजाइम जो सुक्रोज को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में बदलता है। तो ऑप्शंस के, सॉरी, ऑप्शन देख लेते हैं, लाइपेज, लैक्टोज, सुक्रेज या फिर ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? सुक्रेज होगा, सही, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। एंजाइम जो क्या होता है, सुक्रोज को ग्लूकोज या फ्रक्टोज में चेंज करता है, उसका नाम क्या है? सुक्रेज, ठीक। चलिए अच्छा, ये बताइए कि आप सभी को क्या चीनी का सूत्र पता है? जिसको जिसको भी चीनी का सूत्र मालूम है वो कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ एग्ज़ाम तो नज़दीक आ रहा है, आप लोग कितना प्रिपेयर हो चुके हैं अपने एग्ज़ाम के लिए, ठीक है, आप, आप बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स। छठा सवाल क्या है हमारा, रसांकुरों में वसा का अवशोषण किसके द्वारा किया जाता है? अक्षीर वाहिनियों द्वारा, पाइलोरिक ग्रंथि द्वारा, रुधिर वाहिनियों द्वारा या इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन। तो सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? जो रसांकुर में वसा का अवशोषण होता है वो कौन करता है? अक्षीर वाहिनियाँ करती है। सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही आंसर बनेगा, ठीक है। रसांकुर में वसा का अवशोषण कौन करता है? अक्षीर वाहिनियों द्वारा किया जाता है, ठीक है। देखो रसांकुरों के बीच भाग में यानी कि मध्य भाग में अक्षीर वाहिनियाँ या लैक्टियल्स नामक लसीला लसीका कोशिका होती है। इसी कोशिका द्वारा वसीय अम्लों एवं ग्लिसरॉल का अवशोषण होता है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं वसा। समझ गए? चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है देखते हैं।
प्रकाश संश्लेषण में कौन सी गैस बाहर निकलती है? ऑप्शंस हैं ऑक्सीजन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन गैस जो है बाहर निकलती है। अब ये बताइए, प्रकाश संश्लेषण जो प्रक्रिया होती है, ये जो जीव करते हैं वो क्या है? स्वपोषण है कि परपोषण है? तो याद रखिएगा क्या है, स्वपोषण है। इसी के थ्रू जो पौधे होते हैं अपना भोजन बनाते हैं। अब प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या क्या आवश्यक होता है? सो सूर्य का प्रकाश आवश्यक होता है, ठीक है। और जो है जो जिसमें जो है पत्तियों में जो हरा कलर भाग होता है, यानी कि हरित वर्णक जो होते हैं, क्लोरोफिल जिसको कहा जाता है, उसकी आवश्यकता होगी। अगर क्लोरोफिल ही नहीं होगा तो हरा होए होएगा ही नहीं, तो कैसे अपना भोजन बनाएगा? तो याद रखिएगा कि सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होती है? सूर्य का प्रकाश। चलिए बच्चों, बढ़ते हैं अपने आखिरी आज के आठवें सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है? मनुष्य के कृंतक दांत का क्या कार्य होता है? अब देखो, मैंने आपको बताया था, एक दांत वाला सवाल मैंने आपको बताया था ना, जब शैशवावस्था होती है तब उस समय दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है? बीस होती है। जब युवा अवस्था में आते हैं तो वही दांत बत्तीस हो जाते हैं। अब पूछा गया, उसमें भी अलग अलग पार्ट होते हैं, कृंतक, रदनक, चवर्णक, अग्र चवर्णक, ये चार पार्ट में होता है। तो पूछा गया है उसी में से कि जो मनुष्य के कृंतक दांत होते हैं उसका काम क्या होता है? भोजन की चीरफाड़ करना, भोजन को कुतरना, भोजन को चबाना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा, भोजन को कुतरने का काम कौन करता है? कृंतक। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? बी ऑप्शन इस सवाल का सही जवाब बनेगा, ठीक है। चार प्रकार के दांत आपको बता दिए मैंने। कृंतक का काम होता है कुतरना, रदनक का काम क्या होता है? चीरफाड़ करना, अग्र चवर्णक और चवर्णक का क्या काम क्या होता है? भोजन को चबाना और पीसना, ठीक। चारों मैंने आपको बता दिए, चारों याद रख लीजिएगा कि कोई भी एक सवाल आपसे से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आ जाते हैं। आज का हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टायलिन, पित्तरस, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको पता है कि पित्तरस कहाँ बनता है, पित्ताशय यानी अमाशय, सॉरी यकृत में बनता है, ठीक है, जो कि क्या करता है? भोजन को पचाने का काम करता है, ये अम्लीय होता है। तो अगर आप ये पेट में हमारे बन रहा है तो पूछा गया लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, ये तो एंजाइम के आएगा ही नहीं, दोनों ऑप्शन होगा ही नहीं, और ऑप्शन में आपको दिया हुआ है जवाब तो आंसर कोई नहीं भी नहीं हो सकता। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टाइलिन। कौन सा एंजाइम पाया जाता है बच्चों? लार में टाइलिन नाम का एंजाइम पाया जाता है, जो कि क्या करता है? भोजन को पचाने में सहायक होता है। सबसे पहले जो लार है वो जब हम दांतों से कोई भोजन टुकड़े टुकड़े करते हैं तो उसमें लार जो है वो अपना एंजाइम मिलाने का काम करता है, ठीक है। चलिए।
अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टेंथ, लास्ट सवाल है हमारा। रंध्र निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? अग्नाशय में, पौधों में, जठर ग्रंथियों में या इनमें से कोई नहीं। अच्छा, आपको थोड़ा सा ये ऑप्शंस <laughs> कैसे लग रहे हैं? देखो, जो रंध्र होते हैं वो अग्नाशय, रंध्र तो हमेशा पौधों में बनते हैं, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही जवाब होगा। आई होप सारे सवाल आपने पढ़ लिए होंगे, सारे अच्छे से आपको नोट में नोट भी कर लिया होगा, समझ में भी आया होगा। तो ऐसे ही आप अच्छे से पढ़ते रहिए। रिस्पॉन्स लेकिन आप लोगों का आना चाहिए बच्चों। देखो रिस्पॉन्स आता है तो ही मुझे पता चलता है कि हाँ आप लोग को समझ में आ रहा है, आप पढ़ रहे हो, तो मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ बच्चे रिस्पॉन्स करते हैं। तो आप लोग रिस्पॉन्स कर, कर दिया करो वीडियो देखने के बाद, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय। अच्छे से प्रिपरेशन करिए, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। Best of luck for your exam. मिलते हैं बच्चों अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।